दोस्तों अंतिम ओवर में लखनऊ को हराकर अपना बदला पूरा कर virat kohli ने बीच मैदान पर नवीनुल हक और गौतम गंभीर के साथ किया तगड़ा ड्रामा। तो ये देख भड़क उठे भारतीय दिग्गज Sachin, Sehwag और धोनी ने B C C I से बड़ी मांग करते हुए कि ऐसी गुजारिश की जानने के बाद पूरे देश के उड़ गए होश। तो दोस्तों आखिर ऐसा क्या हो गया कि Kohli ने ड्रामा करने के बाद खुद सामने आकर पूरे देश से माफी मांगी और यहाँ Kohli की इस हरकत पर धोनी का तो बयान जाने बिना कहीं भी मत जाइएगा। लेकिन उससे पहले अगर आप भी धोनी को एक महान कप्तान मानते हैं तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और कमेंट करके बताना कि धोनी, Kohli और रोहित में से कौन अच्छा कप्तान है। अपनी कीमती राय हमें जरूर बताइएगा। तो चलिए अब शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों I P L दो हज़ार तेईस के तिरालीसवें मैच में लखनऊ सुपर जायंट्स का सामना रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर से था। यह मुकाबला लखनऊ के इकाना स्टेडियम पर खेला गया, जहां टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए बैंगलोर की टीम ने बीस ओवर में नौ विकेट गंवाकर एक सौ छब्बीस रन बनाए। हालांकि मुकाबले में प्रबल दावेदार जीतने की लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम मानी जा रही थी, क्योंकि लखनऊ की टीम का यह खुद का मैदान था, घर में मुकाबला था और आर सी बी की टीम को एक सौ छब्बीस रन पर उनके गेंदबाजों ने रोक दिया था। यहां पर एल एस जी की तरफ से शानदार गेंदबाजी प्रदर्शन करवाने वाले थे नवीनुल हक, जिन्होंने आज के इस मैच में तीन विकेट हासिल किए थे। लेकिन दोस्तों किसी को क्या ही पता था कि हर एक चीज पर पानी आज लखनऊ की टीम के फिरने वाला है, क्योंकि इनके बल्लेबाजों को आज एक सौ बीस गेंदों में एक सौ छब्बीस रन बनाने भी इतने मुश्किल हो जाएंगे कि इन्हें बड़े शॉट खेलकर मुकाबले को जिताने की कोशिश करनी पड़ेगी। जी हां दोस्तों, ठीक नजारा ऐसा ही दिखा, क्योंकि जब लखनऊ की तरफ से काइल मेयर्स और आयुष बदूनी उतरे तो यहां पर काइल मेयर्स बड़ा शॉट खेलने के चक्कर में दूसरी गेंद पर मोहम्मद सिराज की कैच थमा बैठे अनुज रावत को और शून्य रन पर काइल मेयर्स का विकेट गिरा। और इनके आउट हो जाने के तुरंत बाद कृणाल पांड्या भी चलते बने, जो कि आज चौदह रन बनाकर आउट हुए और ये भी छक्का लगाने के चक्कर में virat kohli को कैच थमा बैठे। तो वहीं आयुष बदूनी का भी कैच virat kohli ने पकड़ा और वो भी चार रन बनाकर आउट हो गए। और दोस्तों ये तीन बड़े झटके लगातार इक्कीस रन के कुल स्कोर पर लग जाने के बाद तो मानो लखनऊ की टीम ने यहां पर संभलने की जगह और भी तेज गति से अपने विकेट गंवाती चली गई। यहां दीपक हुडा एक रन, मार्कस स्टोइनिस तेरह और निकोलस पूरन ने नौ रन बनाए। भले कृष्णप्पा गौतम ने तेईस रन की पारी खेली, लेकिन रवि बिश्नोई ने उनको रन आउट करवा दिया और इस मुकाबले में बैकफुट पर ढकेलती हुई लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम नजर आई और इस मुकाबले को बैंगलोर की टीम ने अठारह रन से अपने नाम कर लिया। तो वहीं बैंगलोर को मिली इस जीत के बाद virat kohli ने अपना आपा खो दिया और Kohli सीधा जा भिड़े सबसे पहले नवीनुल हक से, फिर उन्होंने गौतम गंभीर से भी बहस कर डाली। और यहाँ पर हर किसी ने देखा कि virat kohli, अमित मिश्रा, एम्पायर और यहां तक कि के एल राहुल से भी लड़ते हुए नजर आए। तो दोस्तों यहां पर Kohli का ऐसा एटीट्यूड देखने के बाद भारतीय दिग्गज कहां शांत बैठने वाले थे। सभी ने मिलकर एक साथ B C C I से बड़ी मांग करते हुए virat kohli को सीधा टीम से ही नहीं बल्कि I P L cricket, Indian cricket team से भी बाहर निकालने की मांग करते हुए कहा। इस बीच पहला बड़ा बयान निकलकर आता है इरफान पठान का, जो कहते हैं कि मैं मानता हूं कि मैदान पर एग्रेशन जरूरी है, आप अगर एक एग्रेसिव खिलाड़ी हैं तो आपको उसमें ही रहना और ढलना आना चाहिए, लेकिन virat kohli ने तो यहां पर हदें तब पार कर दी जब उन्होंने अमित मिश्रा से भी बहस कर ली और गौतम गंभीर से भी। आप कम से कम अपने खुद के देश के खिलाड़ियों की तो इज्जत और मान सम्मान कर सकते हैं। आपको ये किसने कहा कि आप खुद भारत के खिलाड़ियों से जा भिड़ते रहें? और virat kohli का ये रवैया मुझे तो बिल्कुल पसंद नहीं आया और Kohli को इसलिए सबके सामने आकर जरूर माफी मांगनी चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर इरफान पठान ने तो काफी सही बात बोली। वहीं बात करें आगे बढ़ते हुए अगले बयान के बारे में जो निकल कर आता है वह सुनील गावस्कर का, जो कहते हैं कि मैंने तो Kohli को शुरुआत से ही हमेशा गुस्से में ही देखा है, मुझे ये समझ नहीं आता कि आप टीम इंडिया के लिए खेलते हैं। अमित मिश्रा के साथ virat kohli ने अपना पूरा बचपन बिताया है और उनके साथ बल्लेबाजी की काफी प्रैक्टिस भी की है, लेकिन इसके बावजूद भी virat kohli मैदान पर सब कुछ भूल गए और उन्होंने अमित मिश्रा जैसे खिलाड़ी से भी मुंह बोली बहस करने में पीछे नहीं हटे। हालांकि गौतम गंभीर से virat kohli का न जाने क्या पुराना झगड़ा चलता चला आ रहा है जो कि आज तक खत्म होने का नाम नहीं ले रहा, लेकिन भारतीय खिलाड़ियों ने ये बेकार हरकत की है और इसके लिए इन्हें माफी मांगनी चाहिए पूरे देश से। तो वहीं बात करें आगे बढ़ते हुए अगले बयान के बारे में जो निकल कर आता है वह virender sehwag का, जहां सहवाग कहते हैं कि virat kohli की यह हरकत मुझे भी सही मायने में पसंद नहीं आई, क्योंकि virat kohli एक महान खिलाड़ी हैं और उन जैसे खिलाड़ी से हम यही उम्मीद करते हैं कि वो मैदान पर आए और अपना रोल निभाकर अपनी टीम को जीत दिलाकर जाएं, लेकिन virat kohli को आलतू फालतू के कामों में ज्यादा पड़ने की जरूरत है। गौतम गंभीर से जिस हिसाब से उन्होंने लड़ाई की है ये पूरा भारत स्वीकार नहीं करेगा। तो वहीं बात करें आगे बढ़ते हुए अगले बयान के बारे में, जो अगला बयान निकल कर आता है वो है sachin tendulkar का, जहां sachin tendulkar ने भी virat kohli को फटकार लगाई और कहा कि आपका गुस्सा बीच मैदान में साफ तौर पर देखने के लिए मिला है, जिसमें आप ही दोषी माने जाएंगे। तो वहीं आगे virat kohli के इस रूप को देखते हुए महेंद्र सिंह धोनी ने भी virat kohli की आलोचना करते हुए कहा कि Kohli ने ये जो किया है वो गलत है और उनको कभी भी ऐसे मैदान पर भिड़ना नहीं चाहिए और मैं भी B C C I से मांग करता हूं कि Kohli पर सख्त से सख्त एक्शन लिया जाए। तो दोस्तों यहां पर धोनी से लेकर Sachin Sehwag तक ने virat kohli की इस हरकत को बेकार बताया है। लेकिन अब आप सभी क्या मानते हो कि Kohli ने जो किया वो बिल्कुल सही था या फिर गलत? अपनी कीमती राय हमें नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा।